ज्ञानवापी केस की वादी राखी सिंह अपना नाम वापस नहीं लेंगी। उनके वकील शिवम गौड़ ने बताया कि वो अपना नाम वापस नहीं लेंगी। मुस्लिम पक्ष की ओर से कोर्ट कमिश्नर पर उठाए गए सवालों को भी हिंदू पक्ष ने सिरे से खारिज कर दिया है। आज की सुनवाई में हिंदू पक्ष ने तहखाने का ताला तुड़वाने की अपील भी की है। यह श्रृंगार गौरी केस में मुख्यवादी हैं राखी सिंह। ज्ञानवापी केस में कोर्ट में इस समय सुनवाई जारी है और खबर अभी आ रही है कि राखी सिंह अपना नाम वापस नहीं लेंगी। मांग यह की जा रही थी और कहा यह जा रहा था कि 6 मई 2022 को 3 बजे कोर्ट कमिश्नर के आदेश पर जो सिविल जज है, कोर्ट ने यह कहा था कि सर्वे किया जाएगा और दर्शन पूजा और जो सुरक्षा है वो जब वहाँ पर मूर्तियाँ हैं जिसमें श्रृंगार गौरी की मूर्ति शामिल है gyanwapi मस्जिद परिसर में, उसकी सुरक्षा की जाएगी। राखी सिंह के वकील का क्या कहना है कि अब ये जब खबर आ रही है कि वो अपना नाम वापस नहीं लेंगी, सुनते हैं उनके वकील को।
राखी सिंह मुकदमा वापस नहीं ले रही है, ना राखी सिंह ने कहीं स्पष्ट किया था, ना जितेंद्र सिंह बिसेन साहब ने स्पष्ट किया था। विश्व वैदिक सनातन संघ का ये निर्देश आया था कि कोई मुकदमा वापस होगा। विश्व वैदिक सनातन संघ के नेतृत्व में छह वाद इस ज्ञानवापी परिसर को लेकर न्यायालय में न्यायालय में विचाराधीन है। उसमें से कौन सा होगा ये कहीं स्पष्ट नहीं था। राखी सिंह का मुकदमे में आज आर्गुमेंट की जाएगी और एडवोकेट कमीशन पूरी कराई जाएगी, कोई परेशानी नहीं है।
पर कल जब varanasi में प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, चार वादी आए, एक नहीं आए, और फिर उनकी तरफ से ये भी कहा गया कि एक अगर वापस लिया गया है तो हम चार बने रहेंगे।
देखिए, उन्होंने कहा लिया गया है, होगा, लिया गया नहीं है अब तक। जानकारी के अभाव में यदि किसी वादिनी ने कुछ कह भी दिया है तो वो उसको आप ऐसे नहीं स्पष्ट नहीं मान सकते, वो अस्पष्ट था। अब न्यायालय में जो आज होगा वो स्पष्ट है। राखी सिंह का मुकदमा वापस नहीं लिया। राखी सिंह ने इस मुकदमे को शुरू किया। राखी सिंह के जो चाचा हैं, जो राखी सिंह के चाचा हैं जितेंद्र सिंह बिसेन साहब हैं, विश्व वैदिक सनातन संघ के प्रमुख हैं, उन्होंने पूरे मुकदमे को शुरू किया। छह के छह वाद को इस प्रारूप में लाकर खड़ा किया कि आज एडवोकेट कमीशन हो पा रही है। वो कैसे वापस ले लेंगे मुकदमे को?
छह तस्वीरें इस समय आप देख रहे हैं, चप्पे चप्पे पर किस तरह सुरक्षा इस समय है। बड़ी सुनवाई का दिन और यह सुनवाई इस समय चल भी रही है अदालत में और राखी सिंह के वकील ने साफ कर दिया है कि वो अपना नाम वापस नहीं लेंगी, क्योंकि पहले खबर यह आई थी कोर्ट कल तय करेगी अगले सर्वे की तारीख। पिछली बार सर्वे नहीं हो पाया था, हालाँकि सुरक्षा दी गई थी लेकिन विरोध हो रहा था। ज्ञानवापी सुनवाई पर इस वक्त की बड़ी खबर, अगले सर्वे की तारीख अदालत तय करेगी। और मेरे सहयोगी कुमार अभिषेक ज्यादा जानकारी के साथ हमारे साथ इस समय जुड़ रहे हैं। अभिषेक, ये विवाद आखिर एकाएक शुरू कैसे हुआ कि पहले यह कहा गया राखी सिंह अपना नाम वापस ले लेंगी, वो मुख्यवादी हैं इस केस में, फिर कहा कि हिंदू पक्ष का केस कमजोर हो रहा है क्योंकि वो अपना नाम वापस ले रही हैं, खुश नहीं है। ये आखिर विवाद है क्या और अब लेटेस्ट इसमें क्या है?
देखिए गौरव, सबसे पहली सबसे बड़ी खबर तो यही है कि आज जो सुनवाई होनी थी उसका ऑर्डर रिजर्व हुआ है। कल उस पर ये कोर्ट तय करेगा कि अगला सर्वे कब होगा, यानी कि अगला सर्वे होगा ये भी अब तय हो गया। इसलिए क्योंकि कल तक उन्हें रिपोर्ट सौंपनी थी और आधी अधूरी जो आधा अधूरा जो सर्वे हुआ है, यानी कि एक दिन हो पाया और अगले दिन नहीं हो पाया, मुझे लगता है इस पर कोर्ट ने संज्ञान लिया। हालाँकि अभी डिटेल जैसे ही वकील बाहर निकलेंगे इस मामले के तब पता चलेगा। इस वक्त अभी पूरा जैम पैक्ड था उनका ये उनकी अदालत, हालाँकि मीडिया को बाहर कर दिया गया, लेकिन कल इस पर अदालत फैसला लेगी कि अगला सर्वे ज्ञानवापी का कब होगा, उस परिसर का कब होने जा रहा है। तो ये इस वक्त की सबसे बड़ी खबर है गौरव। लेकिन इस पूरे केस को अगर आप देखिए तो इस पूरे केस में एक बात तो साफ है कि जो पाँच महिलावादी हैं उन्होंने अब जो, जो जिस प्रतिदिन पूजा का अधिकार मांगा था, साथ साथ उस पूरे परिसर में जहां जहां विग्रह हैं, मूर्तियां हैं, उनके पूजा का अधिकार मांगा था। और उसके बाद ये तय हुआ था कि इस पूरे इलाके में आ, सर्वे कराया जाए कि कहीं और जगह तो हिंदू देवी देवताओं की मूर्तियां नहीं है। और इसी पर जब बाहर का सर्वे तक तो ठीक था, लेकिन जैसे ही परिसर में जाने की बात हुई, सारा बवाल उसी समय खड़ा हुआ। और उन जो जो सर्वे की टीम थी, यानी कि जो वकील कमिश्नर, कोर्ट कमिश्नर जो बनाए गए थे अदालत के आदेश से, उन्हें नहीं घुसने दिया गया।
जी।
उसके बाद का ये बवाल है। हालाँकि इनके तरफ से यह भी मांग की गई थी कि कोर्ट कमिश्नर को बदला जाए। लग, मुझे लगता है कि कोर्ट ने शायद उसे नहीं माना है, क्योंकि अभी डिटेल आ, इसका जजमेंट अभी आना बाकी है कि आखिर कोर्ट ने कहा क्या है। मुझे लगता है कुछ देर में गौरव ये तमाम चीजें साफ होंगी।
अच्छा, ये काफ, काफी काफी विवाद इसको लेकर हुआ क्योंकि पिछली बार सर्वे क्यों नहीं हो पाया, किस तरह से विरोध हुआ, लगातार कैमरे पर हमने तस्वीरें भी इनको कैद करने की कोशिश भी की, लेकिन इसको विस्तार से समझाइए।
गौरव
पहले सर्वे नहीं होने दिया गया और फिर कहा गया कि हमने तो कभी सर्वे रोका नहीं, इस पर कोर्ट में क्या बहस रही?
देखिए गौरव, अगर दर्शकों के लिहाज से देखें तो जो निचली अदालत है उन्होंने ये फैसला दिया था कि जो ज्ञानवापी परिसर है, ज्ञानवापी परिसर में कोर्ट कमिश्नर के कोर्ट कमिश्नर जाएँगे और फिर आ, उसका सर्वे करेंगे। दरअसल आ, ये इसलिए हुआ था क्योंकि पाँच जो महिलावादी हैं उन्होंने मांग की थी कि जो श्रृंगार गौरी है, श्रृंगार गौरी की आ, पूजा वो सालों भर करना चाहते हैं। इसके साथ साथ उस परिसर में जितनी मूर्तियां हैं उसकी पूजा का अधिकार मांगा था। इस बात पर सर्वे शुरू हुआ। अब जब सर्वे की बात आई तो सबसे पहला विरोध यही हुआ कि आखिर ये सर्वे कहाँ होगा, क्योंकि वो पूरा का पूरा जो परिसर है वो ज्ञानवापी परिसर है और उसमें ज्ञानवापी मस्जिद है। मस्जिद के जो पीछे का इलाका है, ठीक पीछे का इलाका, अगर कोई भी आदमी चार नंबर गेट से जाता है तो उसे दिखता है कि वहां पर पूजा पाठ होता है।
जी।
और उसी इलाके में वो अगर कह लें तो पहले के मंदिर या धार्मिक स्थल का वो विध्वंस, वो खंडहर दिखाई देता है। बाहर से पहले दिन सर्वे हुआ, हालाँकि पहले दिन भी जबरदस्त विरोध हुआ था।
नारेबाजी हुई थी, धार्मिक नारों की हल्के फुल्के तौर पर ही सही नारेबाजी हुई थी। उस दिन जुमे का दिन था तो हजारों की तादाद में जो नमाजी हैं वो नमाज कर, अदा करने पहुंचे थे और एक तरीके से शो ऑफ स्ट्रेंथ, जिसे हिंदू संगठनों ने कहा कि शो ऑफ स्ट्रेंथ किया गया। पहले दिन तो ज्यादा विरोध इसलिए नहीं हुआ क्योंकि परिसर के बाहर से पूरी फोटोग्राफी हुई, वीडियोग्राफी हुई, जहां जहां वो लोग देख सकते थे घूम घूम कर वो उन्होंने देखा।
जी।
लेकिन जब अगले दिन का जो, की जो, का जो सर्वे था वो उस परिसर के भीतर यानी कि ज्ञानवापी मस्जिद में होना था और वहां पर उसे रोक दिया और उसे रोका। वहां पर मौजूद जो कमेटी के लोग थे, उनके वकील थे और ढेर सारे लोग पहले से मस्जिद के भीतर भीतर जमा थे और उनका यह कहना था कि ये इसलिए रोका जा रहा है क्योंकि कोर्ट का कोई क्लियर कट आदेश नहीं है।
जी। जी।
लेकिन इनके पक्ष वकीलों ने कहा कि उनके पास आदेश था।
ठीक।